हेलो एवरीवन, राधे राधे। आज की वीडियो में लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक laddugopal ji की ड्रेस, जिसके पार्ट वन और पार्ट टू अपलोड हो चुके हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी मैं, नहीं मिल रही तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आज हम इसकी कैप बनाएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो जो इसका घेरा बना हुआ है वो पाँच और छः नंबर के laddugopal ji को भी आ जाएगा, क्योंकि इसका घेरा थोड़ा सा बड़ा बनाया है चार नंबर के laddugopal ji के अकॉर्डिंग। और जो इसकी चोली बनी हुई है वो चोली हमने थोड़ी सी छोटी बनाई है, मतलब चार और पाँच नंबर के laddugopal ji को बन जाएगी। तो ये ऑर्डर पे बना हुआ है, तो उन्होंने ऐसा ही बनाने के लिए बोला, तो मैंने ऐसा ही बना करके आप लोगों के साथ वीडियो शेयर की है, ठीक है। चोली की वीडियो और घेरे की वीडियो आपको मिल जाएगी पार्ट वन पार्ट टू करके। तो चलिए आज हम बनाते हैं कैप, कैप की वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए बाईस फंदे ले लिए हैं, बाईस फंदों में हम पांच रो बना लेंगे इस तरह से उल्टी उल्टी, ठीक है। तो पांच रो कंप्लीट कर लेते हैं, दोनों साइड पल्ले में ही बनाएंगे, उल्टे साइड भी सीधे साइड भी। तो देखिए यहाँ से हमने कलर चेंज कर दिया है, क्रीम कलर का ऊन लगा दी है, इसे बना लेंगे, पूरी रो पल्ले में बना लेते हैं, ठीक है। तो देखिए इस तरह से हमने बैक साइड से कलर चेंज कर दिया। अब हम इसमें फंदे बढ़ा लेंगे। पहला फंदा हम बना लेंगे इसको, दूसरा फंदा बढ़ा लेंगे। बढ़ाने का तरीका देख लीजिए, इस तरह से उंगली में लपेट लेंगे धागे को और ऐसे एक फंदा बना लेंगे। तो एक फंदा बनाना है और एक फंदा बढ़ाना है, ठीक है। एक फंदा बनाएंगे और एक फंदा बढ़ाएंगे, एक फंदा बनाएंगे और एक फंदा बढ़ाएंगे। इसी तरह से ये रो कंप्लीट करेंगे। उसके बाद बैक रो, फ्रंट रो और बैक रो, तीन रो फिर बना करके आते हैं वापस। तो देखिए तीन रो कंप्लीट कर दिए हमने, फ्रंट साइड में आ गए हम, ठीक है। फ्रंट साइड में क्या करना है, ग्रीन कलर के धागे से हमने इस तरह से पहला फंदा बना लिया। दूसरा फंदा कैसे बनाएंगे, धागा आगे करके दो फंदों का एक करेंगे, जाली और जाली के साथ फंदा भी बंद होगा, ठीक है। धागा आगे करेंगे, दो फंदों का एक कर लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे और दो फंदों का एक कर लेंगे। तो इसी तरह से ये रो कंप्लीट कर लेते हैं और बैक रो ग्रीन की कंप्लीट कर लेते हैं। फ्रंट साइड में हमको इस तरह से बनानी है और बैक साइड में हमको सिंपल रो बनानी है, ठीक है। तो चलिए इस रो को भी कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से बना लेना है हमको, ठीक है। बैक रो हमने उल्टी उल्टी बना ली, फ्रंट रो में दो फंदों का एक किया था जाली देते हुए। अब क्या करेंगे, वाइट कलर से हम बना लेंगे तीन रो, तीन या चार रो, ठीक है? तो वाइट कलर से एकदम सिंपल रो बनाएँगे ऐसे, सीधी तरफ़ सीधा और उल्टी तरफ़ उल्टा। तो ये रो कंप्लीट कर लेते हैं, तीन या चार रो जो भी हैं, मैं बता दूँगी आपको। तो देखिए यहाँ पे हमने चार रो कंप्लीट कर ली है, ठीक है? पांचवी रो में आ गए हम। यहाँ पे हम क्या करेंगे, इन दो का एक कर लेंगे ऐसे। फंदे कम कर लेंगे, जो हमने शुरू में यहाँ पे बढ़ाए थे उनको कम कर लेना है आप। दो फंदों का एक, दो फंदों का एक करते हुए ये रो हम ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे। कोई भी सिंपल, सिंगल फंदा नहीं लेना है हमको, ये ऐसे डबल डबल फंदा ले लेना है। दो फंदों का एक, दो फंदों का एक। तो चलिए इसको कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ से पिंक कलर का धागा लगा लेंगे, ठीक है? चार रो बना लेंगे पिंक कलर की। फंदे कम हो गए अब हमारे। पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी। चार रो कंप्लीट करने के बाद आते हैं पांचवी रो में। तो देखिए यहाँ पे चार रो बना ली हमने। अब हम क्या करेंगे, दो, दोनों कलर से बना लेंगे, वाइट से भी और पांच फंदे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांच फंदे वाइट से, पांच फंदे क्रीम से। और देख लेते पांच पांच फंदे बराबर हो रहे नहीं हो रहे। पाँच पाँच पाँच। एक फंदा एक्स्ट्रा है उसको बाद में ले लेंगे, ठीक है। इसको ये लंबा हो जाएगा, इस धागे को दबाना ज़रूरी है। तीन फंदे बनाने के बाद इस तरह से धागे को हम दबा लेंगे, चार और ये पाँच, ठीक है। उसके बाद एक, दो, तीन, तीन फंदे बना लिए और धागे को दबा लेंगे ऐसे, चार और ये पाँच। ये देखिए, एक, दो, तीन बना लेंगे। उसके बाद इस तरह से दबा लेंगे धागे को, फिर दो और बना लेंगे, पाँच हो जाएंगे। और लास्ट में हमारे छः फंदे बच रहे, तो छः के छः हम यहाँ पे क्रीम कलर से बना लेंगे, ठीक है। तो इसी तरह से थोड़ा सा बना लेते हैं हम इसको कुछ लाइनें।
तो ये देखिए कितनी रो बना ली हमने, चार रो इसकी बनाई थी, पाँच छः सात आठ नौ दस, दसवीं रो बना करके ग्यारहवीं रो में आ गए हम। अब क्या करेंगे, फंदों को कम कर लेंगे, ठीक है। दो फंदों का एक और दो फंदों का एक करते हुए इस रो को कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए सारे फंदों को हम इस तरह से सुई में भर लेंगे, ठीक है। ये सुई में भर लिया। अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से यहाँ तक सिल लेंगे ऐसे, और फिर ये सिल लेंगे और ये पिंक कलर से यहाँ सिल लेंगे। तो इसकी पूरी इस तरह से सिलाई कर लेंगे और यहाँ पे थोड़ा सा टाइट कर लेंगे धागे को, ठीक है। खींच के बनाएंगे, ये जो हमारा घेरा बंद हो जाएगा। तो, तो यहाँ पे कैप बन चुकी है, लेकिन जो सिलाई की वीडियो है वो स्किप हो गई है, मतलब मुझसे डिलीट हो गई है। तो आपको मैं दूसरे कैप को सिल करके दिखा देती हूँ कि किस तरह से इसको सिला जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये हमने एक कैप सिल ली है ऊपर से नीचे तक। सारे फंदे हम सुई में ले लेंगे, धागे में ले लेंगे और उसको एक नोट लगा देंगे टाइट करके, और उसके बाद ऊपर से नीचे तक सिल देंगे। यहाँ पे हमारा एक्स्ट्रा धागा बच गया था तो मैंने इसको आगे की तरफ ले लिया है, क्योंकि अब हमको आगे की तरफ सिलना है। एक बार हमको कैप पूरे लंबाई में सिल लेनी है, उसको जितना हमारा सिलना होता है ऐसे सिलने सिल लेनी है। उसके बाद देखिए जो हमारा ये एक्स्ट्रा धागा है अगर आपके पास तो ठीक है। उसके बाद देखिए जो बॉर्डर के बाद हम फंदे बढ़ाते हैं वो, और ऊपर जो फंदे कम करते हैं हम दो का एक दो का एक करते हुए कम करते हैं, उन दोनों को हमको सिलना है ऐसे। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक। इसीलिए मैं ये जो हमारा घेरा है, जो हमारी फ्रिल टाइप की है, इसका कलर चेंज कर देती हूँ कि एकदम बराबर समझ में आ जाए। बॉर्डर का कलर अलग होता है, उसके बाद बीच में जो घेरा है उसका कलर अलग होता है, और ऊपर को जो कैप है वो अलग होती है। तो इससे हमको साफ-साफ पता चल जाता है हमको सिलाई क्या करनी है, ठीक है। तो ये घेरे को हमको अच्छे से सिल लेना है, छोटे-छोटे ताग लेकर के गोलाई करके, ठीक है। इस तरह से ये देखिए साफ पता चल जाता है जहाँ से हमने फंदे बढ़ाए थे और जहाँ से हमने फंदे घटाए थे, उन दोनों को हमको इस तरह से मिला लेना है, ठीक है। ये देखिए, तो चलिए ऐसे सिल करके कैप को तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारी कैप तैयार हो चुकी है, बहुत ही सुंदर ये कैप बनी है। चार नंबर laddugopal ji की ये कैप बनी है, पाँच नंबर laddugopal ji को भी ये आ जाएगी, ठीक है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा, अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। नए हैं चैनल में, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे, मिलेंगे आपको एक नए वीडियो, नए प्रोजेक्ट और नई ड्रेस के साथ। तब तक के लिए राधे राधे।